हेलो बच्चों, welcome to GanitAnk। बच्चों, कैप प्रोसेस के दौरान एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कंफ्यूज करता है आपको हमेशा, राइट। मैंने देखा है हमेशा जब भी मैं कभी भी काउंसलिंग करूं तो ये क्वेश्चन बहुत कॉमन होता है, इसीलिए मैं एग्जाम्पल के साथ इस क्वेश्चन को आज क्लियर करूंगा कि सर ये मेरी कॉलेज लिस्ट है, इसमें मुझे पहले राउंड में कुछ पीवीजी लगा था, सेकेंड राउंड में वीआईटी लगा और थर्ड में पीआईसीटी, तो क्या मैं इन तीनों में से सिलेक्ट कर सकता हूँ? क्या मैं ये कह सकता हूँ कि मुझे पीआईसीटी नहीं वीआईटी सीएस विद एआई चाहिए? आखिर में क्या मैं ऐसा डिसीजन ले सकता हूँ कि मैं इनमें से कोई भी एक सिलेक्ट कर सकूं? इस क्वेश्चन को ठीक से with example with all the photos here, है ना, देखेंगे अच्छे से, ठीक है। तो आपका ये डाउट यहाँ क्लियर हो जाना चाहिए। और रूल्स क्या है, कैसे कैसे कैप राउंड्स में लिस्ट बनती है, लिस्ट आगे पीछे कर सकते हो, क्या होता है, सब जानेंगे इस वीडियो में। तो इसको अच्छे से आखिर तक देखना, आप बड़े अच्छे से देखना, ठीक है। और हाँ, लाइक शेयर नहीं किया कर दीजिए, है ना, आपका अपना बहुत ही प्यारा चैनल है और आपके प्यार से ही ये चैनल ग्रो हो रहा है, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं आज के इस वीडियो में। तो बच्चा सबसे पहले राउंड वन की ये कॉलेज लिस्ट है। ये एक्चुअली मैंने एक बच्चे की बनाई हुई लिस्ट है। हाँ, इस बच्चे के परसेंटाइल 95, 96, 97 कुछ होंगे, मुझे नहीं पता, बट ऐसी पूरी लिस्ट बनाई है मैंने। इसे पुणे मुंबई दोनों चाहिए था या पुणे चाहिए था, क्या प्रेफरेंस था, उस अकॉर्डिंग हमने लिस्ट बनाई है, कौन सी इसकी कैटेगरी थी वगैरह वगैरह। तो सीओईपी, फिर वीजेटीआई, फिर पीआईसीटी, है ना। इस बच्चे के लिए कॉलेज इंपॉर्टेंट है, ब्रांच इतनी इंपॉर्टेंट नहीं करती, मैटर नहीं करती, इसलिए यहाँ पे हमने सी पीआईसीटी के सारे ब्रांचेस डाले हैं। फिर उसके बाद में एस पी I T भी रखा है, फिर वी I T है, है ना, देखो ऐसे करके पिंपरी चिंचवड़ है, फिर पीवीजी है, राइट। तो ऐसे कोई कॉलेज लिस्ट बनाई है, ये काउंसलिंग के दौरान जो भी डिस्कशन हमारे हुए उसके बाद ये लिस्ट बनी है, ठीक है। ये कैप वन में आपको फिल करनी होती है, कैसे फिल करनी है, क्या फिल करनी होती है वो तो हम बताते भी रहेंगे, लाइव भी मिलेंगे, ओके, और उस पर अलग वीडियो भी आएगा। लेकिन अगर आपने कॉलेज की लिस्ट डाली है, ये CAP Round वन में आपकी लिस्ट थी, इसके बाद अब क्या होगा सर? तो आपने कॉलेज की जो जो ऑप्शंस आपके हैं वो ऑप्शन फॉर्म फिलिंग कर दी, सबमिट हो गया। अब प्रोविजनल अलॉटमेंट होता है, मतलब आपको कोई एक कॉलेज आपके परसेंटाइल के हिसाब से क्या मिला क्या नहीं मिला वो पता चलता है। ऐसा भी हो सकता है कि किसी को कोई कॉलेज ही ना मिले अगर उसने लिस्ट सही ढंग से नहीं बनाई हो। अज्यूम करते हैं कि हमें राउंड वन में पीवीजी का सीएस मिला, कहाँ है अपने यहाँ पे पीवीजी का सीएस? यहाँ पर है, राइट। तो ये जो हमारा ऑप्शन है ये हमको लगा है पीवीजी का सीएस, सेकेंड लास्ट ऑप्शन है, ये हमारा हमें लग गया। तो अगर ये हमारा लग गया, अब हमें खुद को पूछना होगा, क्योंकि जैसे ही अलॉटमेंट दिखता है उसके बाद में आपको दो से तीन दिन दिए जाते हैं ये बताने के लिए कि do you want to freeze. Freeze मतलब क्या आप बहुत खुश हो, are you very happy with this allotment? हाँ, अगर आप बहुत खुश हो और आपको इसी में एडमिशन चाहिए तो आपको फ्रीज ये बटन पर क्लिक करना होगा और इसके बाद कॉलेज में जाके रिपोर्ट करना है कॉलेज में और एडमिशन ले लेनी है, है ना।
Report and confirm admission in college, simple सी बात है। तो ये हो गया, पीवीजी सीएससी चाहिए था मुझको, मिल गया है, राइट। कुछ लोग कहेंगे ये अच्छा कॉलेज है, बढ़िया है, मिल गया, बहुत अच्छी बात है, इससे अच्छा मिल सकता है क्या, मैं नेक्स्ट राउंड के लिए जाना चाहता हूँ। तो वो होता है बेटरमेंट। बेटरमेंट का मतलब है कि ठीक है, है ना, ओके ओके लग रहा है, इससे बेटर मिल सकता है क्या, मुझे देखना है। तो फिर आप नॉट फ्रीज या बेटरमेंट की तरफ जाओगे, राइट। इस केस में भी हजार रुपए पे करने पड़ते हैं और वो प्रोसेस क्या होती है क्या नहीं होती लाइव बताएंगे हम। बट अभी आप समझिए कि आप ओके बोल के कि भाई ये वाला मेरे लिए रखो, ये मेरे लिए रिजर्व रखो, अगले राउंड में और अच्छा मिलता है क्या, मैं देखना चाहता हूँ, ठीक है, that is what it means. और अगर ये अच्छा ही नहीं लगा सर, ये चाहिए ही नहीं था, तो पहली बात तो ये लिस्ट में होना नहीं चाहिए था, और फिर भी ऐसा लग रहा है नहीं चाहिए था, तो फिर आपको कुछ भी नहीं करना है, ना फ्रीज करना है ना बेटरमेंट करना है, आपको ऐसे ही छोड़ देना है, उस राउंड को ऐसे ही छोड़ देना है, मतलब कि ये कॉलेज जो मिला था वो अपने आप निकल जाएगा। तो नो एक्शन, नो एक्शन का कोई बटन नहीं होगा, बट आपने कोई एक्शन नहीं लिया। बटन तो आपको सिर्फ दो ही दिखेंगे, फ्रीज और बेटरमेंट के। जब आप लॉग इन करोगे देखोगे तो आपको दो ही चीजें दिखेगी। तो चलिए मैं अज्यूम करता हूँ कि मैं बेटरमेंट की तरफ गया, है ना, मैं वो स्टूडेंट हूँ जिसको पीवीजी सीएस लगा था, और एक्चुअली मुझे पीवीजी सीएस लगा था 2007 में पहले राउंड में, ठीक है। तो मैं बेटरमेंट की तरफ चला गया। अब बेटरमेंट की तरफ चला गया, अब सेकेंड राउंड की कॉलेज लिस्ट क्या होगी, तो जब आप सेकेंड राउंड के लिए ऑप्शन फॉर्म फिलिंग करोगे तो वो अपने आप आपको वो कॉलेजेस नहीं दिखाएगा जो हमें लगा और उसके नीचे। देखो पीवीजी सीएस था ना हमारा, उसके नीचे पीवीजी IT भी था, अपने आप वो डिलीट हो जाएंगे हमारी लिस्ट से अपने आप। क्यों? क्योंकि सॉफ्टवेयर समझता है कि यहां लगा है, मतलब कि इसके नीचे के कॉलेज आपको चाहिए नहीं थे, वो नीचे इसलिए थे ना, वो ऑर्डर ऐसा था कि जो आपको पहले चाहिए वो ऊपर है, राइट। तो नीचे का कॉलेज पीवीजी सीएस मिला, तो पीवीजी सीएस के नीचे जितने भी ऑप्शन होंगे वो अपने आप गायब हो जाएंगे, और पीवीजी सीएस भी खुद नहीं रहेगा। हाँ, पीवीजी सीएस भी यहां पर नहीं दिखेगा, वो ऑटोमेटिकली सॉफ्टवेयर जो है वो आखिरी में उसको डाल देता है, राइट। आप फिर से समझो, हाँ, ऊपर के ऑप्शंस पूरे के पूरे रहेंगे तो आप पूरे रीयूज कर सकते हो, राइट। ये एज इट इज पूरा लिस्ट आपको सेकंड राउंड में मिलेगा, ऐसा ही मिलेगा पूरा के पूरा, सिर्फ जो आपको कॉलेज लगा और उसके नीचे के कॉलेज सारे डिलीट हो जाएंगे। इसमें अगर आप चेंजेस करना चाहते हो कर सकते हो, इसमें अगर आप कुछ डिलीट करना चाहते हो, कुछ कॉलेजेस ऐड करना चाहते हो, सब कर सकते हो। लेकिन है ना, आप सॉफ्टवेयर क्या समझ रहा है कि सेकंड राउंड में जो भी कॉलेजेस है, जो भी कॉलेजेस है वो बेटर है, जो भी आपकी लिस्ट में कॉलेजेस है वो बेटर है जो आपको लगा था पीवीजीसीएस, राइट। अगर आप कुछ भी ऐड करते हो तो वो ये समझेगा कि ये अच्छा है पीवीजीसीएस से। आप बात मेरी समझ रहे हो, बहुत आराम से देखिए, ठीक है। और ये पूरी लिस्ट के बाद आखिर में वो खुद पीवीजीसीएस ऐड कर देगा, सॉफ्टवेयर आपको नहीं करना होगा, आखिर में खुद ही पीवीजीसीएस को आखिर में डाल देगा, खुद से ला देगा। तो ये अपनी कॉलेज राउंड टू की लिस्ट हो जाएगी और यहाँ पे पीवीजीसीएस अपने आप वो ऐड कर देगा सॉफ्टवेयर, है ना, पूरे लिस्ट के बाद जो भी आपने किया है। अब सेकेंड राउंड में अज्यूम करते हैं कि आपको लग गया वीआईटी का सीएस विद एआई, ये वाला ऑप्शन लग गया, सेकेंड राउंड में ये अलॉट हो गया, सर बेटरमेंट हो गया, ये अलॉट हो गया। अब किसी के मन में अगर आया सर पीवीजीसीएस मुझे मिल सकता है क्या, वापस मुझे वो चाहिए था, ऐसा नहीं होगा। जो लग गया ये अपना फाइनल है, पिछला कॉलेज गयो, बच्चों ऐसा चॉइस नहीं है मेरे पास। सेकेंड राउंड में अगर कुछ लगा तो वो आपका, अगर नहीं लगा तो जो रिजर्व रखा था पीवीजीसीएस वो आपके लिए रहेगा। ये इंपॉर्टेंट चीज है समझना, राइट। कुछ भी नहीं लगा सर, मतलब जो पहले लगा हुआ था वो अपने पास रहेगा ना, राइट। अगर हाँ पहले राउंड में भी कुछ नहीं लगा था, सेकंड राउंड में भी कुछ नहीं लगा था, तो फिर आप खाली हाथ हो। लेकिन पहले राउंड का आप बेटरमेंट करते हुए आए हो, तो अगर नहीं लगता तो पीवीजीसीएस आपके पास था, वही आपके पास रहेगा। लेकिन लग गया, हाँ VIT CS with AI लग गया, तो ये आपका कॉलेज रहेगा। पीवीजीसीएस आप चाह कर भी बोल नहीं सकते कि मुझे वही चाहिए था, राइट। कुछ भी हो जाए, जो भी फर्स्ट कॉलेज था, सर नहीं पहले में तो पीआईसीटी लगा था, सेकंड में वीआईटी लग गया, सेकंड में वीआईटी लिस्ट में था क्यों आपके, है ना। जो भी रहेगा, अगर वो लगता है सेकंड राउंड में तो पहले राउंड का कॉलेज गयो, ये याद रखना, ये समझना, ये कैप के रूल्स है, ठीक है। अब फिर आप खुद से पूछोगे क्या आप बहुत खुश हो, आपको VIT CS with AI चाहिए था, अगर बहुत खुश हो तो अगेन आप फ्रीज कर लो और आगे बढ़ो, है ना। आप फ्रीज कर लो, कॉलेज जाओ, एडमिशन ले लो, है ना। अगर आपको लगता है नहीं और एक ट्राई देते हैं यार, है ना, इंसान है, हाँ, इंसान को तो लगता है ना और अच्छा हो सकता है क्या, नहीं तो ये तो है ही मेरे लिए, तो यहाँ बेटरमेंट कर सकते हो। इस बार हजार रुपये पे करना नहीं है क्योंकि आखिरी बार कर दिया था, इस पूरे प्रोसेस में एक ही बार हजार पे करना पड़ता है आपको, ठीक है। और आपको लगता है कि नहीं यार ये चाहिए ही नहीं मुझको, ऐसा ऑप्शन है, तो फिर आप नो एक्शन कर सकते हो। अब जब मैं थर्ड राउंड की लिस्ट देखूंगा, CAP Round 3 की, आपको समझ में आ रहा होगा VIT CS with AI और उसके नीचे ये देखो, ये जो था ना सीएस विद एआई और उसके नीचे के सारे ऑप्शंस जो है वो गायब हो जाएंगे, वो रहेंगे ही नहीं यहाँ पे, ठीक है। ये तो वैसे ही नहीं थे, ये तो वैसे ही नहीं थे, है ना, मतलब आप समझ रहे हो ना, ये तो वैसे ही नहीं रहेगा। तो जो VIT CS with AI लगा था ना सर आपका, उसके नीचे के ऑप्शंस और वो खुद भी निकल जाएगा राउंड 3 के जब आप ऑप्शन फॉर्म फिलिंग करोगे, राउंड 3 का जब आपको कॉलेज लिस्ट डालनी होगी तो इसके नीचे के कॉलेजेस दिखेंगे ही नहीं। अगर आपको ऐड करना है नीचे का आप कर सकते हो, बट सॉफ्टवेयर समझता है कि उसके नीचे के कॉलेजेस आपको नहीं चाहिए, ये मिल गया मतलब ये अच्छा मिला है, उसके नीचे के और उससे अच्छे नहीं थे, ठीक है, ओके। और अपने आप यहाँ पे VIT CS with AI software add कर देगा, ठीक है। आप राउंड 3 में जाओगे, फिर राउंड 3 में इसमें से कुछ लगता है कि अगर नहीं लगा तो VIT CS with AI आपके लिए बेटरमेंट का मतलब रिजर्व था। और अगर आपको लग जाता है राउंड 3 में, अज्यूम करते ऊपर का कोई कॉलेज, हाँ यहाँ PICT ECS है, ये अगर लग जाता है आपको तो ये ऑटो फ्रीज हो जाएगा बच्चों। क्यों? क्योंकि इसके बाद चाहे आपको पसंद हो ना हो, अच्छा लग रहा हो नहीं लग रहा हो, यही कॉलेज आपका कॉलेज है, ऐसा माना जाएगा, ठीक है, क्योंकि इसका कोई राउंड नहीं है। कुछ लोग कहेंगे स्पॉट है ना, अरे ये CAP Round की बात हो रही है, CAP Round तीन ही राउंड्स के राउंड है और यहाँ पे जो भी मिलेगा अब ये आपका फाइनल कॉलेज है। सर नहीं ना सर ईसीएस नहीं चाहिए था, VIT CS with AI नहीं चलेगा, नहीं होगा, राइट। जो मिला आखिर में वही, अगर कुछ नहीं मिलता तो वो कैरी फॉरवर्ड होता आपके लिए, लेकिन जब नया मिल गया आपके लिस्ट में तो बस खत्म हो गई वहां पे बात। तो ये ऑटो फ्रीज हो जाएगा, यही आपका है, यहाँ जाना है, एडमिशन लेना है। ये एडमिशन लेने के बाद में भी आप स्पॉट में जा सकते हो, है ना, स्पॉट के लिए तो अटेम्प्ट कर सकते हो, लेकिन कैप में एक कॉलेज पक्का पक्का आपके पास होना चाहिए, ये मेक श्योर करना है बच्चों, ठीक है। तो ये बहुत बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, I am sure आपको समझ में आ रही होगी कि चॉइस नहीं होती। आप सेकेंड राउंड में वही कॉलेजेस डालेंगे जो आपको मिला है उससे बेटर।
राइट। क्योंकि आपका जो कॉलेज है, है ना, वो अपने आप लिस्ट में आखिर में आ जाता है, ठीक है। आप ये बात समझिए, सर नहीं ना मेरे से गलती से हो गया था, ये हो गया था, वो हो गया था, ऐसा कुछ नहीं चलेगा यहाँ पे। तो इसलिए कॉलेज लिस्ट को कैसे डालना है, कैसे अपलोड करते हैं, क्या करते हैं, सीक्वेंस कैसे लगाते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीजें हैं जो हम आपको लाइव करके दिखाएंगे हमारे काउंसलिंग सेशंस में, राइट। सारा लाइव होगा और उसके अलावा हम वेरीफाई भी करते हैं, हमारे मेंटर्स सारा वेरीफाई करेंगे कि सबने कॉलेज लिस्ट बराबर डाली है, सीक्वेंस बराबर डाला है, नहीं डाला है। ये पूरा सपोर्ट हमारे तरफ से आपको रहेगा प्रीमियम और प्लस वाले बच्चों के लिए, ठीक है। तो ये बहुत बहुत इंपॉर्टेंट चीज है बच्चा। तो अब आप मुझे बताओ, इस क्वेश्चन का प्लीज कमेंट करके आंसर बताओ, क्या आप चूज कर सकते हो? अगर ये तीनों किसी को राउंड वन में ये मिला, राउंड टू में ये मिला, राउंड थ्री में ये मिला, तो क्या वो राउंड थ्री के बाद बोलेगा कि मुझे ये वाला नहीं ये कॉलेज चाहिए? क्या आपके पास ये ऑप्शन है? येस और नो, जल्दी से कमेंट करके बताइए। हाँ, मैं जानना चाहता हूँ कि इस वीडियो से आप कुछ समझ के निकले हो आगे या नहीं। हाँ, आपके पास चॉइस है क्या? येस और नो। हाँ, आपके पास चॉइस है क्या? येस और नो बताना। हाँ, मुझे समझ आएगा अगर आप जो भी कमेंट कर रहे हो उस हिसाब से कि सर मैं राउंड वन का ले सकता हूँ क्या, जबकि मुझे राउंड थ्री में ये लगा था, तो बताइएगा मुझे, मैं वेट करूंगा। और बच्चों फाइनली मैंने कहा था कि मंथ एंड में कुछ आपके लिए बड़ा रिवील करने वाला हूं। वो बिग रिवीलेशन, वो बहुत ही एक्साइटमेंट के साथ मैं कहना चाहता हूं कि GanitAnk फर्स्ट ईयर के सारे सब्जेक्ट्स ला रहा है अपने प्लेटफॉर्म पर। यस बच्चों, कितना मजा आएगा कि आपके फेवरेट प्लेटफॉर्म पे आपको सारी चीजें क्वालिटी के साथ मिलेगी, सारे सब्जेक्ट्स। Engineering Maths तो ऑलरेडी है ही sir, engineering physics, engineering chemistry, mechanics, problem solving, है ना, मतलब पीपीएस जिसको कहते हैं हम, बेसिक इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग के सारे छह सात सब्जेक्ट जितने हैं वो सारे के सारे GanitAnk ऐप पे आएंगे और इसके Combo आपको बहुत बढ़िया डिस्काउंटेड प्राइसेस मिलने वाले हैं। कब आएंगे? मैं CAP Round 1 का वेट कर रहा हूँ। CAP Round 1 के अराउंड हम ये लॉन्च करेंगे, राइट। तब तक तो आपको भी यूनिवर्सिटी वगैरह कौन सी है क्या है, बहुत सारे डाउट्स हो जाएंगे, तो वो थोड़ी क्लियर हो जाती है CAP Round 1 2 के दौरान। और हम ये सारे कोर्सेज लेकर रेडी है, आप तक पहुंचाने के लिए रेडी है। वेबसाइट पर, ऐप पर सब दिखने चालू हो जाएंगे CAP Round 1 के अराउंड। तो स्टे ट्यून्ड, स्टे एक्साइटेड और हर अपने सारे फ्रेंड्स को बताइए कि GanitAnk पर बहुत कुछ आ रहा है आप लोगों के लिए, ठीक है। तो चलो, this all for the day. App download नहीं किया करिए, कोई क्वेरी हो तो आप व्हाट्सएप कर सकते हैं। Thank you. प्रोसेसेस में जो जो चीजें जैसे जैसे लगेगी मैं सारी चीजें आपको अच्छे से बताते रहूंगा। स्टे कनेक्टेड, सब्सक्राइब नहीं किया कर लीजिए। All the best.